दर्शकों स्वागत है आपका हमारे शो में जहां हम आपको बताते हैं आपकी हर समस्या का सامधान बहुत ही सिंपल तरीके से दोस्तो आज जिस वशीकरंग विधी के बारे में मां आपको बताने जा रही हूं वो एक बहुत ही साधारण सी विधी है और सबसे अच्छी बात तो ये है कि आपको इस के लिए किसी भी प्रकार की कोई भी सामगरी किया वशक्ता नहीं है ना तो आपको अपनी रसोय से कुछ लेना है और ना ही बाजार से और एक महत्वपूर बात ये करने के लिए आपको एकांत स्थान की चिंता करने की भी कोई जरूरत नहीं है क्योंकि इसे सोने से पहले अपने बिस्तर में ही करना है इस विधी को संपन करने के लिए आपको किसी नदी पर नहीं जाना और ना ही किसी चौराहे पर ना ही किसी पेड के नीचे क्योंकि इसे आपको अपने बेड्रूम में ही अपने बिस्तर पर ही करना है तो आईए मैं आपको बताती हूँ इसकी विधी रात को खाना खाने के बाद जब आप सोने के लिए अपने बिस्तर पर जाते हैं तब इसे करना है आपको सब कामों से फ्री होकर अपने सोने के स्थान पर जाना है और जाकर अपने बिस्तर पर पालती मार कर ध्यान मुद्रा में बैच जाना है अब आप जिस व्यक्ति से प्रेम करते हैं उसके बारे में सोचिए ये कोई भी स्त्री या पुरुष हो सकता है जिसको आप पसंद करते हैं प्यार करते हैं लेकिन वो है कि आपकी कोई बात सुन के ही राजी नहीं और वो किसी और को चाहता है या आपकी कोई ex-girlfriend हो सकती है ज आपके message तक का जवाब नहीं देती ये व्यक्ति आपकी पत्नी भी हो सकती है जिसके साथ पहले तो शादी शुदा जीवन बड़े मजे से चल रहा था लेकिन अब व्यवहाहीक जीवन की गाड़ी पट्री से उतर गई है तो आपको बिस्तर पर बैठ कर अपनी पत्नी पर ध्यान लगाना है ये व्यक्ति आपका पती या boyfriend भी हो सकता है जो किसी दूसरी औरत के चक्कर में पढ़ गया है और आपको इगनोर करने लगा है और आप पर बिल्कूल ध्यान नहीं देता तो ऐसे में भी ये मंत्र एकदम रामबान का कार्य करता है या ये कोई वो व्यक् व्यक्ति में खटास आ गई है ये व्यक्ति आपके परिवार का कोई सदस्य हो सकता है जैसे कि माता पिता बहन भाई या आपका बिजनस पातनर या कोई बेस्ट फ्रेंड या कोई भी जिनके साथ आपके पहले तो बहुत मधूर संबंध थे लेकिन आप दोनों में ऐसी प्यार करते हैं जिसके साथ आपने संबंध जोडना चाहते हैं या किसी के साथ टूटे हुए रिष्टे फिर से जोडना चाहते हैं तो आपको उस व्यक्ति के बारे में सोचना है उस पर ध्यान लगाना है ध्यान लगाते वक्त जब आप प्रसन हो जाएं तो एक मंत्र नमोक्लीम् दूम् नमः ये मंत्र आपको कुल 11 बार बोलना है अब आपको सौजाना है बस दो बातों का आपको ध्यान रखना है इस दिन आपको नौनिज नहीं खाना और ना ही हात में किसी प्रकार का कोई पत्थर जैसे के मूंगा या पुखराज वगहरा धारन नहीं करना विधी संपन होने के एक दिन बाद ही देखेगा कैसे वो व्यक्ति आपकी तरफ खीचा चला आएगा आपसे बात करने के बहाने ढूलेगा उसे पता ही नहीं चलेगा कि कब वो आपकी तरफ सम्मोहित हो गया और दोस्तो अगर आप इस विधी को ध्यान पूर्वक करने में सफल हो गए तो देखना कैसे आपका इरिष्टा कभी नहीं तूटेगा इस रिष्टे की मिठा सारी जिंदिगी भर बनी रहेगी तो दोस्तो विधी को लेकर आपके मन में कोई भी सवाल या डाउट है तो अभी स्क्रीन पर दिये गए नंबर पर हमें कॉल कीजिए आपके जीवन की यदि कोई भी समस्या है तो आप जब चाहें हमें कॉल कर सकते हैं, वाटसअप कर सकते हैं हमारा नंबर लगातार स्क्रीन पर चल रहा है धन्यवाद